Hello everyone, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, लास्ट क्लास में हमने समाकलन स्टार्ट किया था और समाकलन पर बेस कुछ फॉर्मूले पढ़े थे और उन फॉर्मूलों पर बेस हमने कुछ क्वेश्चन किए थे, ठीक है। अब आज हम और कुछ क्वेश्चन करने जा रहे हैं। आ, आपको वो क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे बच्चों जो लास्ट क्लास में हमने पढ़े थे और फॉर्मूले आपने उम्मीद करता हूँ याद कर लिए होंगे। तो आज हम क्वेश्चन और पढ़ के देखते हैं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन है हमारा। हम्म, ये क्वेश्चन है, इसका हमें Integration करना है। घन मूल है ये, three under root x square नहीं है, ध्यान दीजिएगा। तो ये घन मूल है, तो हम इसको लिख सकते हैं x square power one by three d x, clear. और इसका हमें Integration करना है, तो ये x square power three one by three ये हो जाएगा x की power two by three d x. X की पावर टू बाई थ्री का अगर हम Integration करें तो होगा x की power two by three plus one upon two by three plus one and plus c, clear. तो ये हमारा हो जाएगा x की power two by three plus one five by three means three by five x की power five by three plus c. And next question है एट ई की पावर थ्री एक्स का हमें Integration करना है, तो ई की पावर थ्री एक्स का Integration क्या होगा बच्चों, ई की power three x d x का Integration अगर हम करेंगे तो ध्यान दीजिएगा, ई की power a x d x इसका Integration होता है बच्चों ई की power a x upon a plus c. क्या होता है, ई की power a x upon a plus c, means जो x के मल्टीप्लाई में वैल्यू होती है वो अपॉन में आ जाती है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका Integration, e की power three x upon three plus c, clear. And next question है one by two one by two whole power x and d x. इसका अगर हम Integration करते हैं तो इसका Integration देखिए ये a की पावर x बन रहा है और a की पावर x का Integration होता है a की पावर x dx का अगर हम Integration करते हैं तो ये होता है a की power x upon log a base e and plus c, where c is constant. तो इसका Integration हो जाएगा वन वन बाई टू, ए की वैल्यू वन बाई टू है, वन बाई टू की power x upon log one by two base e and plus c. अगर इसे थोड़ा और सॉल्व करें तो ये हो जाएगा वन बाई टू की power x and log one by two को लॉग एम अपॉन एन से सॉल्व कर सकते हैं। Log m upon n equal to होता है log m minus log n, तो ये बनेगा log one minus log two. Log one की वैल्यू बच्चों जीरो हो जाएगी, तो ये हो जाएगा minus log two base e and plus c. ये थे हमारे तीन क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा five cos x, five constant है तो बाहर लिख देते हैं बच्चों cos x d x and three constant, three को बाहर लिख दिया sine x d x and plus two is constant, दो कांस्टेंट है तो हमने इसको भी बाहर लिख दिया। One upon cos square x को हम लिख सकते हैं sec square x d x. Clear. अब हम सभी के Integration जानते हैं, डायरेक्ट Integration कर देते हैं। फाइव कॉस एक्स का integration minus sine x, sorry cos x का Integration ओनली साइन एक्स होता है, sine x and sine x का Integration होता है minus cos x, it means plus आ जाएगा, plus cos x and plus two. Sec square x का Integration क्या होता है बच्चों, सेक स्क्वायर एक्स का Integration होता है tan x plus c. Clear, ये हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है sec square x and cosec square x d x, दोनों मल्टीप्लाई में है बच्चों। इसका Integration देखिए अब कैसे करें इसका Integration, हम इसका डायरेक्ट Integration जानते हैं क्या, नहीं जानते। अब ऐसा नहीं है कि सेक स्क्वायर एक्स का Integration अलग कर दो, कॉसेक स्क्वायर एक्स का Integration अलग से कर दो, Integration है तो दोनों को अलग अलग Integration कर दो, ऐसा पॉसिबल नहीं है, बात ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं हो सकता। तो अब इसको हम साइन एंड कॉस में कन्वर्ट कर लेते हैं। पहले साइन एंड कॉस में सेक स्क्वायर एक्स को हम लिख सकते हैं one upon cos square x and cosec square x को हम लिख सकते हैं one upon sine square x, it means ये हो जाएगा। क्लियर। अब ये हमने लिख लिया, लेकिन ये लिखने के बाद भी हम इसका Integration नहीं जानते। तो अब देखिए यहाँ पर जो अंश में वन लिखा है तो वन को हम आइडेंटिटी यूज कर लें वन के लिए, one equal to sine square x plus cos square x, तो हमें इससे बहुत बड़ी हेल्प मिल जाएगी। और देखिए कॉस स्क्वायर एक्स और साइन स्क्वायर एक्स को एज इट इज लिख दिया बच्चों।
अब क्या करेंगे, अब इसको अलग अलग डिवाइड कर देंगे। क्या करें, डिवाइड कर देते हैं। साइन स्क्वायर एक्स से साइन स्क्वायर एक्स कैंसिल हो जाएगा, one upon cos square x हो जाएगा, तो one upon cos square x को क्या लिख दें, sec square x d x लिख दें। ऐसे ही जब इसको इससे डिवाइड करेंगे तो कॉस स्क्वायर एक्स कैंसिल हो जाएगा, बचेगा one upon sine square x. One upon sine square x को क्या लिख देते हैं, कॉसेक स्क्वायर एक्स लिख देते हैं। अब देखिए क्या फायदा हुआ, यहाँ मल्टीप्लाई में थे और ये किस में कन्वर्ट हो गए, प्लस में कन्वर्ट हो गए बच्चों, सिर्फ और सिर्फ एक आइडेंटिटी के यूज करने से, जो सर्वसमिका थी उसके यूज से ये चेंजेज हो गए। अब इसको हम लिख देते हैं, सेक स्क्वायर एक्स का जो Integration है वो क्या होता है, टेन एक्स होता है, एंड कॉसेक स्क्वायर एक्स का जो Integration है वो क्या होता है, माइनस कॉट एक्स होता है, प्लस सी इज कांस्टेंट. तो ये हमारा जो Integration था वो कंप्लीट हो गया बच्चों। देखिए देखने में कैसा लग रहा था कि ये कैसे होगा, और बाकी थोड़ा सा बस हमने ध्यान से करा तो ये सॉल्व बहुत इजी वे में हो गया बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए की पावर एक्स डी ए, ए की पावर एक्स डी ए का हम Integration कर रहे हैं। ध्यान दें यहाँ जो Integration कर रहे हैं वो हम ए के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं। किसके रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, ए के रेस्पेक्ट में, ठीक है। आ, तो ये ए कांस्टेंट नहीं हो सकता बच्चों, या एक्स को हम कांस्टेंट लेते हुए चलेंगे। ए के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, इसका मतलब ए कांस्टेंट नहीं, ए वेरिएबल है, मतलब वेरिएबल का मतलब चर, और एक्स कांस्टेंट है। तो ये जो फॉलो कर रहा है वो x की पावर एन डी एक्स के फॉर्मूले को फॉलो कर रहा है। देखिए यहाँ x तो यहाँ x, यहाँ a तो यहाँ a, और पावर x है, यहाँ पर पावर n थी, अपोजिट हो रहा है इसका। अब इसकी हेल्प से इसका करेंगे, देखो इसका क्या होता है Integration, x की power n plus one upon n plus one plus c होता है। तो इसका Integration क्या हो जाएगा, इसका Integration हो जाएगा हमारा a की power x plus one upon x plus one plus c. सिर्फ और सिर्फ उसी फॉर्मूले की हेल्प से हमने इसको कंप्लीट कर दिया। पर क्यों करा, क्योंकि यहाँ पर a के रेस्पेक्ट में हमें इसका Integration करना था, ठीक है। ऐसा नहीं हो कि a की पावर x dx लिखा हो तब भी आप ये लिख दें, ठीक है। Next question is x square upon x square upon one plus x square, ठीक है, डी एक्स। इसका हमें Integration करना है बच्चों। डायरेक्ट Integration पॉसिबल नहीं, भाग हम दे नहीं सकते क्योंकि भाग दे के क्या होगा, अलग अलग तो कुछ होने वाला नहीं, वैसा का वैसा ही रहेगा, कुछ होने वाला नहीं। लेकिन एक काम कर सकते हैं, हमने लास्ट क्लास में भी एक क्वेश्चन करा था, वन ऐड कर देते हैं और वन सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, प्लस वन ऐड कर दिया और वन सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब भाग दे लेते हैं, अलग अलग कर लेते हैं, one plus x square upon one plus x square साथ में d x and minus one upon one plus x square d x. क्या फायदा हुआ, ये तो कैंसिल हो गया और ये कैंसिल होके बन गया only d x and minus one upon one plus x square d x. D x का Integration हो जाएगा बच्चों x and इसका Integration हो जाएगा tan inverse x plus c. Clear? One upon one plus x square का Integration क्या होता है, tan inverse x होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा sine inverse x plus cos inverse x. Mind में देख कर आ रहा होगा कि भाई ये क्वेश्चन अब कैसे होगा, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अगर हमें इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का एक फॉर्मूला या आइडेंटिटी बोल सकते हैं वो हमें याद है तो ये क्वेश्चन बहुत इजी वे में कंप्लीट हो रहा है। Sine inverse x plus cos inverse x, देखिए since sine inverse x plus cos inverse x equal होता है बच्चों पाई बाई टू के, तो इसका हम यूज कर लेंगे इस क्वेश्चन में। इसको हम पाई बाई टू लिख देते हैं और साथ में d x. Pi by two is constant, pi by two constant है बच्चों, तो पाई बाई टू को हम बाहर ले लेते हैं और डी एक्स, डी एक्स का Integration करेंगे तो आप सभी जानते हैं डी एक्स का Integration होता है एक्स और पाई बाई टू साथ में है प्लस सी, जो सी क्या है कांस्टेंट है। ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है x square minus one upon x square plus one का Integration करना है। आप देखिए अलग अलग भी करें तो क्या होगा, x square upon x square plus one minus one upon x square plus one. तो देखिए one upon x square plus one का तो हम Integration कर देंगे। तो पहले एक काम कर लेते हैं, इसको अलग ही कर लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। ये हो गया x square upon x square plus one and minus one upon x square plus one d x. अब देखिए क्या करें, अब इसका Integration पॉसिबल नहीं है, इसका Integration तो हम डायरेक्ट जानते हैं क्या होता है, tan inverse x होता है। तो हम इसको सॉल्व करने के बारे में सोचते हैं। अभी एक क्वेश्चन करा था बच्चों, क्या करा था, वन ऐड कर दिया था, वन सब्ट्रैक्ट कर दिया था, वही यहाँ कर देते हैं। तो क्या होगा, ये हो जाएगा x square plus one upon x square plus one d x and minus minus one upon x square plus one d x और minus one upon x square plus one d x दोनों सेम है तो डायरेक्ट दोनों को जोड़ दें, टू लिख देते हैं सबसे best, two upon x square plus one d x. Clear? ये कैंसिल हो गया हमारा, ये एक्स स्क्वायर प्लस वन से x square plus one cancel, तो ये हो गया d x and minus two integration of one upon one plus x square with respect to d x. D x का Integration करेंगे तो ये हो जाएगा x and one upon one plus x square का Integration करेंगे तो ये क्या होता है, tan inverse x plus c होता है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा cot square x d x. Cot square x का Integration करना है बच्चों। अब कॉट स्क्वायर एक्स का Integration की बात करें तो कॉट स्क्वायर एक्स का क्या डायरेक्ट Integration जानते हैं हम? नहीं जानते। आप ध्यान करके कोशिश करें और या फिर मैंने जो फॉर्मूले लिखा है उसमें देख लें, आपको कॉट स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट Integration नहीं मिलने वाला। तो कॉट स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट Integration नहीं होता, तो हम यहाँ पर आइडेंटिटी जिसे बोलते हैं सर्वसमिका वो यूज कर लेते हैं। हम जानते हैं one plus cot square x जो होता है वो कॉसेक स्क्वायर एक्स के बराबर होता है, तो कॉट स्क्वायर एक्स को हम लिख सकते हैं cosec square x minus one d x. अब हम इसे अलग अलग कर लेते हैं, ये हो जाएगा cosec square x d x and minus d x. Cosec square x का जो Integration है वो हो जाएगा बच्चों minus cot x and d x का Integration है वो हो जाएगा एक्स प्लस सी। ये हो गया हमारा Integration कंप्लीट। क्या हो गया, minus cot x minus x plus c. Clear है? तो देखिए कॉट स्क्वायर एक्स का Integration पॉसिबल नहीं था, लेकिन हमने उसको जो आइडेंटिटी थी क्या थी, since one plus cot square x बराबर कॉसेक स्क्वायर एक्स, इसकी हेल्प से क्वेश्चन को चेंज करा और चेंज करके सॉल्व कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one upon under root one plus x minus under root x. अब यहाँ देखिए दो दो प्रॉब्लम हो गई, एक तो आ, हर में मैंने बताया था आपको हर एक प्रॉब्लम रहेगी हमारी, हर सॉल्व हो जाए तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व होने के चांसेस काफी बढ़ जाएंगे। और दूसरी प्रॉब्लम ये है अंडर रूट भी आ रहा है, तो हम इसका क्या करते हैं, परिमेयकरण करके इसके हर को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए परिमेयकरण में क्या करते हैं, आ, इसके विपरीत चिन्ह से गुणा और भाग कर देंगे। Under root one plus x minus under root x, तो इसका विपरीत चिन्ह हो जाएगा under root one plus x and plus under root x upon under root one plus x plus under root x. Integration करते हैं, क्या होगा, देखिए under root one plus x plus under root x as it is, और यहाँ a plus b into a minus b, a plus b into a minus b बन रहा है बच्चों, तो इसका फॉर्मूला होता है a square minus b square. लिख देते हैं since a square minus b square equal to a plus b multiply by a minus b. Clear? तो इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ आ जाएगा under root one plus x, solve करेंगे, स्क्वायर करेंगे तो वन प्लस एक्स आ जाएगा और ए स्क्वायर हो गया ना, माइनस बी स्क्वायर, तो माइनस बी स्क्वायर तो करेंगे तो ओनली एक्स आ जाएगा बच्चों, ये साथ में डी एक्स। अब देखिए x प्लस का और ये माइनस का कैंसिल हो गया, कट हो गया, ओनली अपॉन में रह गया वन। मैंने अभी आपको बताया था हर एक प्रॉब्लम थी और हर बड़े इजी वे में सॉल्व हो गया परिमेयकरण करते ही। अब इसका Integration हम आराम से कर सकते हैं। ये है हमारा under root one plus x, तो इसको हम लिख सकते हैं वन प्लस एक्स की power one by two d x, and इसे हम लिख सकते हैं एक्स की power one by two d x. Okay, ये जो फॉर्म बन रही है एक्स की पावर एन ही बन रही है दोनों जगह, तो एक्स की पावर एन की हेल्प से इसका और इसका Integration कर देते हैं, तो इसका Integration हो जाएगा वन प्लस एक्स की पावर थ्री बाई टू और साथ में थ्री बाई टू अपॉन में आएगा तो यहाँ मल्टीप्लाई में टू बाई थ्री, ऐसे टू बाई थ्री एक्स की पावर थ्री बाई टू और plus c is constant. Clear है बच्चों?
सब्सक्राइब करें हमारा apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.